नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल सरकारी जॉब्स ज्ञान में। आज के वीडियो में हम आपको Google Docs के बारे में बताएंगे। पिछले वीडियो में हमने आपको गूगल फॉर्म और गूगल ड्राइव के बारे में बताया था। हमने एक गूगल के इम्पोर्टेंट प्रोडक्ट्स हैं जो यूजफुल प्रोडक्ट हैं उनकी एक प्लेलिस्ट शुरू की है। अगर आपने हमारी ये प्लेलिस्ट ऐड नहीं की है या हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आने वाली वीडियो काफ़ी यूज़फुल होने वाली हैं, काफ़ी सारी ऐसी वीडियो आएंगी जो आपको बहुत ही उपयोगी हो सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसे ही आप Google Docs पर क्लिक करेंगे, यहाँ नाइन नाइन डॉट्स हैं, इन पर जाएंगे और Google Docs पर क्लिक करेंगे तो आपको ये इंटरफेस सामने खुलकर आएगा। Google Docs पर आप सिंपली गूगल सर्च के थ्रू भी जा सकते हैं। सर्च में Google Docs कीजिए और आप Google Docs में आ जाएंगे। Google Docs के होम पेज पर आपको काफ़ी सारे टेम्पलेट्स दिखाई देंगे, जिसमें आपको रेज्यूमे के काफ़ी सारे टेम्पलेट मिल जाएंगे और आपको लेटर्स के काफ़ी सारे टेम्पलेट मिल जाएंगे और काफ़ी सारे रिसिप्ट के भी टेम्पलेट्स मिल जाएंगे, जिनका आप अपने तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने तरीके से उनको मॉडिफाई कर सकते हैं और उनका यूज़ कर सकते हैं, जो कि आपके काम को काफ़ी इजी बना देंगे। अगर आप बिल्कुल ब्लैंक फॉर्मेट से शुरू करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ब्लैंक फॉर्मेट चूज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ब्लैंक फॉर्मेट से। ब्लैंक फॉर्मेट पर क्लिक करते ही आपको लगभग लगभग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के वर्ड जैसा इंटरफेस खुलकर सामने आ जाएगा। जैसा कि आपको पता होगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में वर्ड होता है, उसी तरीके से गूगल का Docs होता है। लेकिन काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में नहीं कर सकते, Google Docs में वो चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे शेयरिंग की। अगर आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की फ़ाइल शेयर करनी होती है तो आपको पूरी की पूरी फाइल या तो ईमेल के थ्रू या किसी स्टोरेज डिवाइस के थ्रू आपको शेयर करनी पड़ती है। लेकिन माइक्रो Google Docs को आप सिंपली एक छोटे लिंक के थ्रू शेयर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको सेव कर लेते हैं, इसको हम टेस्ट के नाम से सेव कर लेते हैं। यहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा जिसे आप सिंपली कॉपी कर कर शेयर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप इसको कॉपी कर कर शेयर करेंगे तो जब भी कोई इस बंदा इस लिंक को खोलेगा तो आपके पास मेल आएगा, तो आप उसको एक्सेस देंगे तब खोल पाएगा। लेकिन हम यहाँ पर इसको change to anyone with the link पर क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी चेंज करके लिंक शेयर कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे ये आपको ग्रीन कलर का एक लिंक यहाँ पर मिल जाएगा, ग्रीन कलर का यूआरएल मिल जाएगा। तो जिसके पास भी ये लिंक होगा वो इस डॉक्यूमेंट्स को देख सकेगा, इस्तेमाल कर सकेगा। अब देखने और इस्तेमाल करने की प्रॉपर्टी भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं कि जिसके पास ये लिंक होगा, अगर आप यहाँ पर व्यूअर पर क्लिक करके रखेंगे तो इसका मतलब ये है कि वो सिर्फ डॉक्यूमेंट को देख सकेगा, उसको एडिट नहीं कर सकेगा। अगर आप यहाँ पर एडिटर पर क्लिक कर देंगे तो जिसके पास ये लिंक होगा, जिसको आप लिंक शेयर करेंगे, तो वो इस डॉक्यूमेंट को एडिट भी कर सकेगा। तो यहाँ से इसको कॉपी कर लीजिए और जिसके साथ भी आप लिंक शेयर करना चाहते हैं उसको किसी भी माध्यम से, या तो ईमेल के माध्यम से या किसी सोशल मीडिया के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से या टेक्स्ट मैसेज के, सिंपल टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से भी आप इसमें लिंक को शेयर कर देंगे तो वो इस डॉक्यूमेंट का इस्तेमाल कर सकेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की तरह ही यहाँ पर आपको मेन्यू बार मिल जाएंगे, जिसमें होम, एडिट, व्यू, ऐसे काफ़ी सारे मेन्यू हैं। तो एक एक करके हम इसके बारे में आपको जानकारी देंगे। यहाँ पर सबसे पहले मिलता है आपको फाइल। फाइल में भी आपको यहाँ पर शेयर का एक ऑप्शन मिल जाता है जो आपको यहाँ पर कॉर्नर पर मिला है। उसके बाद यहाँ पर न्यू डॉक्यूमेंट्स आपको कोई खोलना हो, कोई स्पेयर सीट वगैरह खोलनी हो तो यहाँ से डायरेक्टली आप यहाँ पर खोल सकते हैं। कोई आपका पुराना डॉक्यूमेंट बना हुआ है उसको आप यहाँ से खोल सकते हैं। इसी डॉक्यूमेंट की अगर आपको कोई कॉपी करनी हो तो यहाँ से कॉपी भी कर सकते हैं। इस डॉक्यूमेंट को मेल करना है तो यहाँ से आप सिंपली इसको मेल भी कर सकते हैं। इसको ऑफलाइन डाउनलोड करना है तो यहाँ पर कई फॉर्मेट में आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फॉर्मेट में भी, रिच टेक्स्ट फॉर्मेट में, पीडीएफ फॉर्मेट में, प्लेन टेक्स्ट, ऐसे कई सारे फॉर्मेट में आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। मेक अवेलेबल ऑफलाइन, इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे तो ये अगर आपका नेट नहीं चल रहा है, इंटरनेट आपके पीसी में या मोबाइल में नहीं चल रहा है, तो इसको आप ऑफलाइन भी यूज़ कर सकते हैं। इसको फ़िलहाल हम अभी ऑफ कर देते हैं। उसके बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ आपको मिलती है यहाँ पर मिलती है वर्जन हिस्ट्री। वर्जन हिस्ट्री का मतलब ये है कि जब भी जब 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 आपने अपने इस डॉक्यूमेंट में कोई मॉडिफिकेशन की है तो आपको वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जैसे कि मैं एक सिंपली यहाँ पर नेम लिख देता हूँ, ये बच्चों जैसा काम किया है। सबसे पहले बच्चे क्या करते हैं, अपना नेम ही लिखते हैं। तो यहाँ पर मैंने नेम लिख दिया और यहाँ पर फाइल पर हम वर्जन हिस्ट्री में जाएंगे तो यहाँ पर सी वर्जन हिस्ट्री पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यहाँ पर मिल जाएगा। जैसे नौ बजकर इक्कीस मिनट पर हमने ये फाइल क्रिएट करी थी और नौ बजकर चौबीस मिनट पर हमने एक इसमें मॉडिफिकेशन की है, जो कि अभी अभी हमने ये नाम लिखा है, ये मॉडिफिकेशन की है। इसी तरह आप जितने भी मॉडिफिकेशन जिस जिस डेट को जिस जिस टाइम को करेंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी कि आपने किस टाइम पे क्या मॉडिफिकेशन किया है। जैसे नौ बजकर इक्कीस मिनट पर हमारा फॉर्मेट डॉक्यूमेंट बिल्कुल ब्लैंक था और नौ बजकर चौबीस मिनट पर हमने इसमें एक मॉडिफिकेशन की है। अगर हम आप इसको अपना नौ बजकर इक्कीस मिनट पर जो हमारा डॉक्यूमेंट था उसमें रिस्टोर करना चाहते हैं तो इस पर यहाँ पर थ्री डॉट हैं, इस पर क्लिक करेंगे और रिस्टोर दिस वर्जन पर क्लिक करेंगे और रिस्टोर कर देंगे। तो इसका मतलब ये है कि जो भी उस टाइम का वर्जन, जो भी उस टाइम हमने हमारे डॉक्यूमेंट में डाटा था वो हमको यहाँ पर रिस्टोर होकर मिल जाएगा। ये Google Docs का, गूगल के जितने भी ये स्प्रेडशीट है, पावर पॉइंट है, इनका बहुत बड़ा फ़ायदा है जो कि आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में नहीं मिलता या किसी भी तरीके के इस अदर सॉफ्टवेयर में आपको नहीं मिलता है। उसके बाद यहाँ पर रीनेम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपका मूव का, मूव का मतलब ये है कि आपकी जो फाइल डेस्टिनेशन है वहाँ से आप इसको मूव कर सकते हैं। अब बात करते हैं फाइल डेस्टिनेशन की। तो ये जो फाइल हमने टेस्ट नाम से सेव की है, यहाँ पर इसका यहाँ पर ये कॉर्नर पे नाम आ रहा है कि हमने ये फाइल टेस्ट नाम से सेव की हुई है। तो ये फाइल कहाँ पर सेव होगी? ये फाइल सेव होगी हमारे गूगल ड्राइव में, जिसके वीडियो, जिसका वीडियो हमने पहले बना दिया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे आप गूगल ड्राइव के बारे में जान सकते हैं कि गूगल ड्राइव्स के क्या क्या फ़ायदे हैं और उसको आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। <clears throat> उसके बाद आता है add to shortcut to drive. इसका मतलब यह है कि आपने मान लीजिए ये फाइल किसी फोल्डर में सेव करके रखी है, अगर इसको शॉर्टकट ऐड करेंगे तो गूगल ड्राइव की होम स्क्रीन पर इसका एक शॉर्टकट बन जाएगा। मूव टू ट्रैश, इसका मतलब यह है कि आप इसको डिलीट कर देंगे, लेकिन ये परमानेंटली डिलीट नहीं होता है। पहले में ये क्या है कि ट्रैश में, ट्रैश नाम का गूगल ड्राइव का जो ट्रैश नाम का फोल्डर है उसमें चला जाता है, वहाँ से तीस दिन के बाद ये डिलीट होता है। अगर आपको इंस्टेंटली बिल्कुल परमानेंटली डिलीट करना होगा तो आप ट्रैश में जाकर इसको डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद पब्लिश टू वेब का ऑप्शन मिल जाता है आपको यहाँ पर। डॉक्यूमेंट डिटेल्स का कि कितना आपका डॉक्यूमेंट साइज है, क्या नाम है, कब मॉडिफाई किया गया, कब बनाया, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। ये देखिए यहाँ पर लोकेशन मिल जाएगी आपको, कहाँ पर ये सेव है, कौन इसका ओनर है, कब मॉडिफाई किया गया था, कब बनाया था, ये सारी डिटेल आपको डॉक्यूमेंट डिटेल में यहाँ पर मिल जाएगी। पेज सेटअप भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा, प्रिंट का ऑप्शन यहाँ यहाँ पे मिल जाता है, बाकी सिंपल ऑप्शन है। उसके बाद आपको एडिट में जाएंगे, एडिट में आपको undo, redo, cut, copy, paste, ये सारे काफ़ी सारे ऑप्शन में आपको मिल जाते हैं जो आपको गूगल और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में भी आपको मिल जाते हैं। उसके बाद आपको व्यू में, व्यू में आपको प्रिंट लेआउट, ये मोड एडिटिंग, ये व्यूइंग, ये सब काफ़ी सारे व्यू में मिल जाते हैं। उसके बाद इंसर्ट पे क्लिक करेंगे, इंसर्ट में आपको image insert, table insert, drawing chart, ये काफ़ी सारे इंसर्ट के ऑप्शन मिल जाते हैं। वाटरमार्क इंसर्ट, ये सारे ऑप्शन आपको इंसर्ट में मिल जाते हैं। यहाँ पर आप किसी पर, आ, किसी वर्ड पर लिंक भी लगा सकते हैं, किसी लाइन पर लिंक लगा सकते हैं, इस पेज को बुकमार्क कर सकते हैं और इसमें टेबल ऑफ कंटेंट्स भी ऐड कर सकते हैं।
इसके बाद आता है फॉर्मेट। फॉर्मेट में आपको text formatting, paragraph style, align, ये होती है, काफ़ी सारे आपको ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं जो कि आपको फॉर्मेटिंग में, आपको डिजाइनिंग में काम आते हैं। उसके बाद आते हैं सबसे इम्पोर्टेंट जो है टूल्स। टूल्स में आपको स्पेलिंग एंड ग्रामर चेकर, ये आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में भी मिल जाता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मिल जाता है, लेकिन वो इतना प्रॉपरली काम नहीं करता जितना ये Google Docs का काम करता है। ये क्या है कि रियल टाइम आपको काफ़ी सारे सजेशन देकर देता है। उसके बाद वर्ड काउंट भी है यहाँ पर, और यहाँ पर आपको आ, स, ये इसमें काफ़ी सारे सजेशन भी मिलते हैं कि आप इसको किस तरीके से अपने डॉक्यूमेंट को एडिट कर सकते हैं। ऐसे डिक्शनरी का ऑप्शन मिल जाता है जो कि आपको गूगल सॉरी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में नहीं मिलता। इसके बाद वॉइस टाइपिंग का बहुत अच्छा ऑप्शन है। इसमें क्या है कि आप अपने आवाज़ को रिकॉर्ड करके आपके अपनी आवाज़ को टेक्स्ट के फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं, जिससे आपको डॉक्यूमेंट राइट करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है, बहुत ज़्यादा आप तेज़ी से डॉक्यूमेंट राइट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है एड ऑन्स का। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। इसमें गेट एड ऑन्स पर क्लिक करेंगे तो आपको Google Docs के काफ़ी सारे एड ऑन्स मिल जाते हैं जिनका आप अलग-अलग तरीके से इस्तेमाल करते कर सकते हैं। जैसे मैथ टाइप हो गया, इसके डॉक टू फॉर्म हो गया, ये काफ़ी सारे एड ऑन्स हैं जिसमें आप जिनको आप डाउनलोड करके Google Docs को और भी ज़्यादा पावरफुल बना सकते हैं और उसका और भी ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि आपको माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के वर्ड में नहीं मिलता है। उसके बाद यहाँ पर जो शॉर्टकट्स दिए हुए हैं, काफ़ी सारे शॉर्टकट दिए हुए हैं, जैसे कि ये आपका अंडो रीडो का है, प्रिंट का सॉफ्ट शॉर्टकट है, स्पेलिंग एंड ग्रामर चेक का सॉफ्ट शॉर्टकट है, प्रिंट फॉर्मेट का शॉर्टकट है। ऐसे ही आपको यहाँ पर अलाइनमेंट के शॉर्टकट मिल जाते हैं, आपको centre align, left right align, justify, ये शॉर्टकट्स आपको यहाँ पर दिए हुए हैं जो कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के एज it is है, और कुछ शॉर्टकट्स आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा भी मिल जाते हैं। तो आप इस डॉक्यूमेंट का बहुत ही आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं, और जिस तरीके से आप यहाँ पर कंप्यूटर पर इस्तेमाल कर रहे हैं उसी तरीके का इस्तेमाल आप अपने किसी भी स्मार्टफोन के अंदर कर सकते हैं। बस थोड़ा सा इंटरफेस चेंज होगा, बाकी आप बिल्कुल इस फॉर्मेट, इस डॉक्यूमेंट को अपने स्मार्टफोन में भी यूज़ कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं और इसका इजीली इस्तेमाल कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। और हमारे गूगल की जो गूगल ऐप्स की जो प्लेलिस्ट है उसको जल्द से जल्द ऐड कर लीजिए, क्योंकि आने वाली वीडियो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसमें हम आपको काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में बताएंगे। जैसे यहाँ पर आप सिंपली अपना ब्लॉगर पे अपनी खुद की वेबसाइट कैसे बना सकते हैं, ये वीडियो लाने वाले हैं। इससे अगली हमारी वीडियो होगी स्पेयर सीट की होगी, स्लाइड्स की होगी। तो जल्द से जल्द हमारी प्लेलिस्ट को ऐड कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।